महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhna Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, maghi Purnima शास्त्रों की ऐसी मान्यता है कि maghi Purnima वो पूर्णिमा है जिस दिन स्वर्ग से देवता भी उतर करके आज पृथ्वीराज पर यानी कि संगम पर आकर स्नान करते हैं। तो ऐसी मान्यता है कि आज के दिन यानी maghi Purnima के दिन जो भी व्यक्ति यह कुछ विशेष कार्य कर लेता है उसे जन्म मरण के बंधनों से तो मुक्ति मिलती ही मिलती है, साथ साथ उसे अपने जीवन में सभी भौतिक सुख संसाधनों की प्राप्ति होती है। तो चलिए बात कर लेते हैं maghi Purnima का व्रत हमें किस दिन करना है, सत्यनारायण कथा किस दिन होगी और विशेष जो उपाय मैं बता रही हूँ वो किस दिन होगी। तो maghi Purnima स्नान दान इत्यादि सब कुछ किस दिन करना है, तो इस बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों, एक एक चीज़ बता देती हूँ आपको कि शास्त्रों में कहा गया है कि पूर्णिमा पूर्ण तिथि है। आप अन्य किसी दिन में पूजा, व्रत, उपासना, दान करते हैं या नहीं करते हैं, लेकिन पूर्णिमा के दिन आपको इन नियमों का, इन विशेष चीज़ों का ध्यान आपको ज़रूर रखना है। सर्वप्रथम मैं बात करती हूँ आपके सुबह से ही। तो चलिए एक बार बता देती हूँ कि पूर्णिमा तिथि कब आपकी पड़ रही है। तो देखिए, उदया तिथि की पूर्णिमा हमें मिल रही है पाँच तारीख यानी कि रविवार को, और वैसे तो पूर्णिमा चार तारीख को ही प्राप्त हो जा रही है, लिखा हुआ है, आपको आगे दिखाई भी देगा। तो क्या करना है इस बारे में बात करते हैं। तो सुबह सुबह आप लोग जगिएगा पाँच तारीख को संडे के दिन, और जगने के बाद एक प्रयास करिएगा, मैं विशेष घर वालों की बात कर रही हूँ, जगने के बाद आज तिल डाल करके गंगा जल डालकर स्नान करिएगा। वैसे आज मैं एक चीज़ आपको कहना चाहूँगी कि यदि थोड़ा भी सामर्थ्य है आपके अंदर और आपके आसपास कोई भी नदी है, ज़रूरी नहीं है गंगा ही हो, लेकिन जो भी नदी है, कहा जाता है कि हर बहती हुई नदी जो है गंगा के समान ही पुण्य फल देती है। तो आज के दिन आप उन नदी में जाकर स्नान ज़रूर कर लीजिएगा। और हाँ, मन में तो ये होगा पूर्णिमा कब शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, तो देख भी लीजिए। चार फरवरी 2023 शनिवार की रात को नौ बजकर उनतीस मिनट पर पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो जा रही है। समापन हो रहा है पाँच फरवरी रविवार को रात ग्यारह बजकर अंठावन मिनट पर, और उदया तिथि के अनुसार माघ पूर्णिमा पाँच फरवरी को ही मनाई जाएगी। तो अब तो ये बात आपकी स्पष्ट हो गई। अब एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, ये पूर्णिमा इतनी विशेष क्यों है? देखिए, दुर्लभ संयोग है इस पूर्णिमा का, इसलिए विशेष है क्योंकि इस पूर्णिमा के दिन पूर्णिमा तिथि के साथ साथ नक्षत्रों का भी शुभ योग बना है, जिसमें पुष्य नक्षत्र की प्राप्ति हो रही है। यह पुष्य नक्षत्र रविवार होने के कारण और अधिक प्रभावी हो जाता है, और ऐसा योग न कई साल सालों क्या, मुझे तो लग रहा है दोस्तों कि बहुत इंतज़ार के बाद ऐसा दुर्लभ और शुभ संयोग मिला है। तो चलिए, विशेष बातें मैं बता रही थी, बातें तो बीच में ही छूट गई। सुबह सुबह कहीं किसी नदी में आप ज़रूर स्नान कर लीजिएगा। नदी न मिलती है तो घर में जिस विधि से मैं हमेशा बताती हूँ उस तरह स्नान कर लीजिएगा। अब एक चीज़ और बताती हूँ, आप कुछ न कुछ दान ज़रूर आज निकालिएगा। आज के दिन का मतलब कि देखिए, पूर्णिमा पर सर्वश्रेष्ठ दान मैं हमेशा बताती हूँ अन्नदान होता है। तो थोड़ा सीधा यानी कि चावल, दाल, आटा, आलू, ये सारी चीज़ें निकाल लीजिए।
और ये नहीं हो सकता है, सीधा देने की व्यवस्था नहीं है, नहीं कुछ कर सकते हैं, तो आप थोड़ा सा पैसे निकाल लीजिए, दस रुपये, पाँच रुपये, एक रुपये, यानी कि आपके परिवार से आपका कुछ दान आज निकलना चाहिए। मोटे शब्दों में मैं आपको बता दे रही हूँ। तो दान निकाल लीजिएगा, स्नान हो गया, दान हो गया। आज परिवार में सबको स्नान करा दीजिएगा। और स्नान का एक महत्व होता है कि आपको ब्रह्म मुहूर्त में ही स्नान करना होता है और माघ स्नान करने वालों का आज अंतिम दिन होता है। तो आपको नारायण के मंत्रों का यानी कि ओम नमो भगवती वासुदेवाय मंत्र का 108 बार आहुति देकर थोड़ा सा छोटा ही सही लेकिन हवन करना चाहिए, अन्न वस्त्र ब्राह्मण को या फिर ज़रूरतमंद को दे करके। और आज आपकी माघ पूर्णिमा का जो व्रत है, अनुष्ठान है, स्नान है, वो आज समाप्त हो जाएगा। तो ये हो गया। और आ, ये ज़रूरी नहीं है कि जो लोग माघ स्नान नहीं करते हैं वो इन नियमों का पालन नहीं करेंगे। आपकी जितना सामर्थ्य है उतना आप पूर्णिमा के दिन आप कराइए। देखिए, जैसे ना आपको कार्तिक पूर्णिमा पूरे फल देने वाली होती है, वैसे ही माघ पूर्णिमा। आज के दिन घर में सत्यनारायण कथा का आयोजन जरूर कराइए। व्यवस्था है तो सत्यनारायण कथा का आयोजन कराइए। इससे कहा जाता है अकाल मृत्यु का भय भी समाप्त होता है। अब एक चीज़ और बता देती हूँ कि आपको और क्या करना है। स्नान वगैरह हो गया, दान हो गया आपका। आज के दिन नदी को छोड़कर यदि घर में स्नान कर रही हैं आप तो बाल मत धोइएगा। बाल धोने से जो है दोष लगता है, यानी कि रविवार का दिन है, विशेषकर महिलाएं बाल धोती हैं रविवार को ही सारे काम से फुर्सत निकाल कर। तो आज आप बाल नहीं धोएंगी, बाल नहीं धोएंगी। साथ साथ एक चीज़ और नहीं किया जाता है कि बाल धोने के साथ साथ देखिए कहा जाता है ना कि घर में कोई भी जो भी सदस्य हैं या फिर विशेषकर जो भी काम करने वाले आपके यहाँ हैं, आज उनका पूरा पैसा यानी कि उनकी मेहनत की मजदूरी तो साथ साथ आपको दे ही देनी है, इस चीज़ का ध्यान देना है। उन्हें कुछ न कुछ मीठा जो है आप ज़रूर खिलाएं, इससे लक्ष्मी आती है, स्थायी वास होता है लक्ष्मी का। ये काम कर लेना है आपको। और हाँ, पूर्णिमा तिथि है तो शाम को खीर ज़रूर बना लीजिएगा अपने घर में। खीर बनाकर यदि पति पत्नी के बीच मनमुटाव रहता है तो खीर बनाकर उसमें मिश्री डालिएगा चीनी के जगह, और आप दोनों चंद्रमा की रोशनी में बैठ करके आप इस खीर को खाइएगा। लेकिन उससे पहले इस खीर को लक्ष्मी नारायण के सामने ज़रूर भोग लगा दीजिएगा, मंदिर में भोग लगा दीजिएगा, ऐसा अवश्य कर लीजिएगा। अब चलते हैं उस विशेष उपाय की तरफ कि आपको विशेष क्या करना है। देखिए, आज विशेष आपको करना ये है कि आज आप गाय के दूध का खीर बनाएंगे। और हाँ, खीर को यदि आप चीनी मिश्री कुछ नहीं डालते हैं और बिल्कुल सूखा खीर बनाइएगा, बिल्कुल सूखा, यानी कि इतना दूध डालिएगा जिसको चावल जो है वो पूरी तरह से सोख ले। तो सूखी खीर बना करके, और ये मतलब अद्भुत उपाय है, सिर्फ मुंह से कहने वाला अद्भुत नहीं, आप करिएगा और एक पूर्णिमा को करिएगा, एक महीने के अंदर अंदर अन्न धन से घर भर जाता है। अब घर भरने का ये मतलब मत समझिएगा कि मतलब बहुत ज़्यादा करोड़पति हो जाएंगे, लेकिन जो एक आर्थिक तंगी होती है ना, परिवार में खींचा खींची वाला माहौल होता है पैसे को लेकर, ये दूर होता है। तो करना देखिए, नियम तो ये है जो कि हमारे दादाजी बताते थे कि गाय के गोबर का उपला होना चाहिए और कच्चा बर्तन होना चाहिए मिट्टी का।
और हाँ, ये उपाय मैंने कई लोगों पे कराया है। ये थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल तो है, लेकिन आप कर सकते हैं, विशेषकर जो लोग गांव में हैं। तो वो कच्चा मिट्टी का बर्तन होता है और नीचे जो है वो गाय के गोबर का उपला, जिसको कि साधारण बोलचाल की भाषा में जो है जिस पे बाटी वगैरह लगाया जाता है, उस तरह से बनाकर उसी पे रखकर दूध और चावल को पका लिया जाता है, खीर की तरह बना लिया जाता है। खीर बहुत ज़्यादा पानी वाली नहीं होती है, मतलब दूध वाली नहीं होती है। पानी वाली का मतलब ये मत समझिएगा कि दूध में पानी पड़ेगा, बिल्कुल नहीं। पानी का मतलब मैं यहाँ, यहाँ गलत शब्द बोल दी हूँ। पानी का मतलब कि खीर बिल्कुल सूखी होनी चाहिए। और उसको करना है आपको हवन। हवन किस चीज़ से करना है तो देखिए आम की लकड़ी मिल जाए या जो मिल जाए। अब एक चीज़ और ध्यान दीजिए, दे दीजिएगा कि यदि वो चीज़ नहीं मिल पाती है तो आप अपने घर में, आप अपने गैस स्टोव पे ही आप जिस बर्तन में चाहें उसमें खीर बना लीजिएगा। सब मिलाकर ये काम कर ज़रूर लीजिएगा। margdarshan परिवार के हिस्सा है और आर्थिक तंगी बहुत ज़्यादा है, दुकान नहीं चल रही, कुछ भी है, तो ये काम ज़रूर कर लीजिएगा। अब ऐसा करने के बाद आपको क्या करना है कि आप अपने घर में जो आपका स्थान होता है पूजा का, वहाँ पे आप थोड़ा हवन करेंगे। तो हवन के लिए आम की लकड़ी भी हो सकती है, गाय के गोबर का उपला भी हो सकता है, ले लीजिए और साधारण तरीके से बैठकर ओम महालक्ष्मी नमः या महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्, जो आप मंत्र पहले से जपते आए हैं, कम से कम 108 बार आप इस मंत्र की आहुति, मात्र आहुति दीजिए दोस्तों। और मैं भी यहाँ हूँ, आप भी यहाँ हैं, इस चैनल पे आप आके कमेंट करिएगा। अगले दिन से परिवर्तन नज़र ना आए तो बहुत तेज़ जो है वो जीवन में चमत्कारी परिवर्तन आता है। महालक्ष्मी के मंत्रों से आपको हवन करना है। अब आपकी इच्छा आगे और हो तो आप विष्णु जी के मंत्रों से हवन कर सकते हैं, क्योंकि ये पूर्णिमा बहुत विशेष है। अब मैं बात कर लेती हूँ कि पुष्य नक्षत्र भी आज हमें मिल रहा है, लेकिन ध्यान रखिएगा पुष्य नक्षत्र सिर्फ दिन के 12 बजे तक मिल रहा है। और जो लोग पिछली बार आंकड़े का वो लाए थे, जड़ लाए थे, उनको लाने की कोई ज़रूरी नहीं, ज़रूरत नहीं। आप उसी आंकड़े की जड़ की पुनः पूजा वगैरह कर सकते हैं, लाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जो लोग नहीं लाए थे वो आज जाकर के आंकड़े की जड़ को ले आ सकते हैं। तो आंकड़े की जड़ लाने के लिए, सुबह सुबह लाने के लिए आपको पहले क्या करना है कि शनिवार के दिन जाकर उन्हें निमंत्रण देना होता है, क्योंकि वनस्पति शास्त्र में एक चीज़ बताई गई है कि आप किसी भी पेड़ पौधे को इसी तरह घर में लाकर उससे लाभ नहीं पा सकते हैं तब तक जब तक उनकी स्वयं की इच्छा न हो आपके साथ चलने की। तो जाकर आंकड़े की जड़ में एक लोटा जल चढ़ाया जाता है, उन्हें कुछ भोग लगाया जाता है और उनसे प्रार्थना की जाती है, आग्रह किया जाता है कि हे वृक्षराज, आप हमारे घर चलिए और हमारे घर में चलकर हमारे लिए जो भी आपकी इच्छा हो, लक्ष्मी प्राप्ति ही इच्छा होगी ना, आंकड़े के पौधा ला रहे हैं तो, जड़ ला रहे हैं तो, तो ये बोलते हुए आप उनका पूजन करके चले जाइए। अगले दिन सुबह जाएंगे और अगले दिन का मतलब कि पूर्णिमा को ही जाना है, शनिवार को कर लीजिएगा और पूर्णिमा के दिन 12 बजे के पहले जाकर वो जड़ अपने घर में लानी है। और पूजन कैसे करना है तो गंगा जल से धोकर हल्दी कुमकुम चावल से साक्षात माँ लक्ष्मी मानकर इनका पूजन करिए। 12 बजे के अंदर ही यदि आपको दुकान के लिए करना है तो दुकान में रख सकते हैं, तिजोरी के लिए करना है तिजोरी में रखिए।
और यदि आपको अपने घर के मंदिर में करना है तो वहाँ रखिए। अब ये आपकी इच्छा है, बारह बजे के अंदर अंदर जो भी पुष्य नक्षत्र वाले काम आपको करना है वो कर लीजिएगा। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, केले की जड़ वाला आप लोग पूछते हैं दीदी कर सकते हैं या नहीं, तो वो एक ही बार आप कर सकते हैं जब गुरुवार को पुष्य नक्षत्र आए, गुरु पुष्य नक्षत्र। अभी रवि पुष्य नक्षत्र है तो आप अन्य कोई मंत्र जप सकते हैं, हवन कर सकते हैं। एक चीज़ और बताऊं, ये हवन जो मैंने शाम को करने को बताया, यदि आप ये बारह बजे के पहले सुबह कर लेते हैं तो इसका प्रभाव और देखने को आपको जल्दी और श्रेष्ठ मिलेगा। एक चीज़ और मैं बता देती हूँ कि देखिए, कभी-कभी क्या होता है ना कि कोई ग्रह जो है इतने ज़्यादा मतलब कंडीशन उनकी इतनी ज़्यादा, जैसे मार्केस का नाम शायद आप लोग सुने हो, मार्केस जीवन में ऐसा ऐसा प्रभाव आता है, कई ग्रह तो ऐसे होते हैं जो मारक प्रभाव देते हैं और उसकी वजह से देखिए व्यक्ति सामान्य रूप से शारीरिक रूप से तो परेशान होता ही होता है, मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। मार्केस का नाम आप लोग सुने होंगे। तो कुछ ग्रह ऐसे मार्केस होते हैं जिनमें व्यक्ति की मृत्यु तक हो जाती है और कुछ ऐसे होते हैं जो मृत्यु तुल्य कष्ट देते हैं। यदि आप मान लीजिए आप अपनी कुंडली तो दिखाए नहीं, आपको पता नहीं मार्केस की दशा है क्या है, लेकिन आप मृत्यु तुल्य कष्ट पा रहे हैं, तो एक काम करिएगा, आज सुबह जा कर के शिवालय में आप सवा लीटर दूध लेकर के और जितनी पतली धार आपसे हो सके उतनी पतली धार गिराते हुए आप शंकर जी की खूब मन से आराधना कीजिए, जितना आपका मन हो। अगर कुछ आता है तो गाइए नमामि शमी श्याम निर्वाण रूपम, जो आपको ठीक लगे। और जितना ज़्यादा भाव विभोर होकर आप भोलेनाथ को ये दूध चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाएंगे और रवि पुष्य योग में, तो आप देखेंगे कि मानसिक जो तनाव होता है, जो धरती पे ही मृत्यु की तरह कष्ट आपको मिलता है, उससे आप मुक्त हो जाएंगे। तो ये काम आप आज के दिन ज़रूर कर लीजिएगा यदि आप जीवन में परेशान हैं, तकलीफ में हैं तो। और हाँ, सत्यनारायण की कथा कराते हैं तो अति उत्तम, बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ है। तो ये सारे उपाय कर लीजिएगा। और हाँ, वीडियो कैसी लगी बता दीजिएगा। और मुझसे कुंडली दिखाना चाहते हैं तो आप इन नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं। इंस्टा फेसबुक पे मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, फॉलो भी कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, वीडियो को आपको अच्छी लगे तो दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं और चैनल को तो आप सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा, क्योंकि इस तरह की कोई जानकारी आपसे छूटे नहीं। तो चलिए मिलती हूँ इस तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद। हर हर महादेव।